जब अचानक से घर में महमान आ जाएं, फिर हमें चाहिए होता है कि जटपट सी कौन से सबजी बनाएं, जो हमारी सबजी कम समय लेकर स्वादिस्ट बन जाएं जो हमारी recipe है जो मातर दस मिनट में instantly बनके तयार हो जाती है, स्वादिस्त बनके आती गई ये रही है जरी हेट-बट बनने वाली इंस्ट्ट कट कर लेना है मसालो कैपसिकम की सबजी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कैपसिकम, जिसे हमें इस तरह से कट कर लेना है, साथ में हमें चाहिए एक प्यास, इसे भी हम कर लेंगे, प्यास को हम थोड़ा बालिक कट कर लेंगे, चाहिए एक टमाटर, टमाटर को भी हम इस तरह से कट चौप्ट गार्लिक और जिंजर एंड ग्रीन चिली और मसालों में चाहिए मैगी मसाला पौडर हल्दी पौडर और लादमेश्क पौडर बस इसके लाबा कुछ नहीं चाहिए चलिए हम फटा बड़ सब्सी बनाने स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम गड़ाई में मस्टर्ड ओल डालेंगे और इसे गार्म होने रीपर के तक हीट करेंगे तेल जासे गार्म हो जाया सबसे पहले हम जिंजर गालोगे हो हमसें डालेगे और जम्साने इसे ब्राउन होने तक हम अच्छे से भूम दिंगे और इसे ब्राउन होने तक ज़रें गाली है इस ल्क भूम होने थी मिनाँ मिस्त भी डाल filmed और साथ में डालेंगे हम यहां पर हवादी दालेंगे Hopam Zealand сजब राज़ी सोरा का हम सब्सक्राइब हम जूब। गइंटर ने तश्वादवर्वंने के बादऍा हमसे हम ऐख्वायर ना दालेंगे उनवाहली घ़्ल का हमें तो के भूप म मेगा पॉडर्व से हम भी 10 से 50 सेकेंड के लिए अच्छे से मिला लेंगे das अभी हम डालेंगे हमारे कैपसिकम और इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे कैपसिकम हलका भून गया इस वस पर हमने जो आधा टमाटर रखा थल याए शने ऑंडे और इसे पास ही लिए बिल्कु लोक का ये यह हमारी कैपसिकम की इंस्टन सब्जी बनके तयार है चले इसके ब्रेडिंग कर लेते हैं यह हमारी कैपसिकम इंस्टन कैपसिकम की सब्जी बनके विल्कुल तयार है आप इसे रोटी चपाती के साथ सर्फ करें